हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका एक और नई क्लास में। मैं हूं कमलेश और मैं आपके लिए लेकर आया हूं Railway Series 2024, जिसमें हम Railway Science के सामान्य विज्ञान के सभी वस्तुनिष्ठ प्रीवियस ईयर के जितने भी आईएमपी क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व कर रहे हैं। physics, chemistry और biology तीनों सब्जेक्ट, अर्थात हम general science के सभी क्वेश्चन को हम सॉल्व कर रहे हैं। ये हमारी छठवीं नंबर की क्लास है और आज की क्लास में हम biology के बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। ये सभी क्वेश्चन जो है मेरे friend NTPC, ALP, group D, RPF, technician और जेई में पूछे गए हैं। तो आज की जितने भी क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन जो है वो बहुत बार पूछे गए हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Most important question of biology. आज की क्लास में हम biology के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को समझने वाले हैं। चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत, लगाते हैं। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगती है तो वीडियो को बिल्कुल लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। In plant during the spring season nutrients store in the roots usually move to the. देखिए भाई, वसंत ऋतु में बोले पादपों में जो पौधे होते हैं जड़ों में संचित खाद्य सामग्री प्रायः खाली स्थान में चली जाती है। आप सबको पता है कि पादप जो होते हैं अर्थात प्लांट्स जो होते हैं अपनी खाद्य सामग्री अर्थात भोजन का जो भंडारण करते हैं कहाँ पर करते हैं, फलों में कर सकते हैं या फिर आ, उनकी जड़ में करते हैं, है ना। तो जड़ों में अगर हमारे पास खाद्य सामग्री आ, क्या है आ, स्टोर है, तो वो वसंत ऋतु में, वसंत ऋतु में कहाँ चली जाती है भाई? तो वसंत ऋतु में आपको बताना है कि जब पौधों की पत्तियां जो हैं वो झड़ने लगती हैं भाई, है ना। तो जो पौधों की जड़ों में खाद्य सामग्री संचित है वो खा, खा, खाली स्थान में चली जाती है। आरआरसी GROUP-D में आया हुआ क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है पुष्पों में चली जाती है, कलियों में, पत्तियों में या फिर फलों में चली जाती है। तो देखिए वसंत ऋतु में जब जड़ों में खाद्य सामग्री संचित रहती है तो वो चली जाती है किसमें, कलियों में चली जाती है, बड्स में चली जाती है भाई। पत्तियों में क्या क्यों नहीं जाती भैया? पत्तियों क्या करती है, भोजन का संश्लेषण करती है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। तो पत्तियों में तो क्या होता है भैया, खाद्य सामग्री या फिर भोजन का निर्माण होता है। पुष्पों में खाद्य सामग्री स्टोर नहीं हो सकती क्योंकि पुष्प जो होते हैं उनमें उनकी संरचनाएं अलग होती है, उनकी कोशिकाएं अलग होती है भाई। फलों में खाद्य सामग्री का स्थानांतरण स्टोर होता है भाई, है ना, स्टोर हो सकता है, लेकिन खाद्य सामग्री वसंत ऋतु के दौरान कहाँ चली जाती है, कलियों में चली जाती है। आपको पता है जितनी भी खाद्य सामग्री होती है, अर्थात हम बोलें कि पौधों में, पौधों में जो खाद्य सामग्री या पोषण का, पोषण का या पोषण जितने भी तत्व होते हैं, पोषक तत्व का परिवहन कौन करता है, पौधों में पोषक तत्व का परिवहन कौन करता है? तो दो चीजें होती हैं, एक तो होता है जाइलम जो जल और खनिज तत्वों का, या हम बोलेंगे कि खनिज जितने भी पदार्थ होते हैं उनका संवहन करता है या ट्रांसपोर्टेशन करता है, और दूसरा होता है कौन मेरे फ्रेंड, फ्लोएम। फ्लोएम क्या करता है भाई, फ्लोएम जो होता है ये पोषक तत्वों का, जैसे कि विटामिन है, न्यूट्रिएंट्स हैं, या फिर हम बात करें खनिज है, है ना, वसा है, इन सभी का क्या करता है, हम बोल सकते हैं कि पोषक तत्वों का ट्रांसपोर्ट कौन करता है, फ्लोएम करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं। पादप जड़ कोशिकाओं रूट सेल को भी ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, इसलिए जड़ें खाली स्थान से वायु ग्रहण कर लेती है। ये भी क्वेश्चन कहाँ आया हुआ है मेरे फ्रेंड, ग्रुप डी में आया हुआ क्वेश्चन है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको आने वाले ग्रुप डी के एग्जाम में मिल सकते हैं, क्योंकि साइंस का वेटेज जो होता है railway के एग्जाम में बहुत ही ज्यादा होता है। देखिए ऑप्शन आपके सामने है, air space between soil particle, air space between soil particles, मृदा कणों के बीच वायु अवकाश, दूसरा है साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य, तीसरा है रंध्र स्ट्रोमा और चौथा है जल। तो भैया जितनी भी प्लांट सेल होती है, पादप की कोशिकाएं होती हैं, जैसे कि हमारे पास पत्तियों की जो कोशिकाएं होती हैं, भले पत्तियां क्या करती है भैया, पत्तियां भोजन का संश्लेषण करती है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, है ना, जिससे वहां पत्तियों की जो कोशिकाएं हैं या फलों की जो कोशिकाएं हैं उससे पोषक तत्व प्राप्त करती हैं। तो ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए भैया जड़ जो होती है, है ना, जड़ जो होती है उनको भी ऊर्जा की जरूरत पड़ती है, तो वो ऑक्सीजन कहाँ से लेती है ये आपसे पूछा जा रहा है। जड़ें ऑक्सीजन कहाँ से लेती है भैया, जड़ देखिए मिट्टी, सीधी सी बात है, कोशिका द्रव्य, क्या कोशिका के अंदर अपने आप ऑक्सीजन आ जाएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। रंध्र से लेंगे, पत्तियों में पाए जाते हैं भाई छोटे छोटे रंध्र। जल से लेंगे क्या ऑक्सीजन? जी नहीं। ये कहाँ से लेते हैं कि मृदा कणों के बीच में जो वायु अवकाश होता है, मिट्टी के कणों के बीच में जो स्पेस पाए जाते हैं ना, खाली मिट्टी के, मिट्टी के क्या होते हैं, बहुत छोटे छोटे कण होते हैं, उनके बीच में अगर थोड़ा बहुत स्पेस है तो वहां पर से जो वायु होती है वहीं से क्या लेते हैं, ये ऑक्सीजन लेते हैं। तो मृदा कणों के बीच में जो वायु अवकाश होता है उसी से ये क्या करती है, जड़ें जो है ऑक्सीजन लेती है भाई। कोशिका द्रव्य क्या होता है आपको बता दें कि कोशिका जितनी जो हमारे प्लांट सेल जो होती है, प्लांट कोशिका के अंदर में एक लिक्विड भरा होता है जिसमें क्या होता है सभी प्रकार के पोषक तत्व या फिर हम बोलें कि खाद्य सामग्री जो होती है वो इसमें रहती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कोशिका के अंदर का द्रव्य ही क्या कहलाता है भाई, कोशिका द्रव्य कहलाता है। ठीक है, कोशिका, और इसी प्रकार से कोशिका में अलग-अलग प्रकार की संरचनाएं पाई जाती है, जैसे कि केंद्रक, तो केंद्रक के अंदर भी लिक्विड भरा होता है, उसको क्या बोलते हैं हम, केंद्रक द्रव्य बोलते हैं। कोशिका द्रव्य को इंग्लिश में क्या कहा जाता है भाई, साइटोप्लाज्म कहा जाता है। कोशिका द्रव्य को क्या कहा जाता है, साइटोप्लाज्म कहा जाता है, है ना। तो इस, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा भाई, मृदा कणों के बीच में वायु अवकाश से जो है वो जड़ जो है वो ऑक्सीजन प्राप्त करती हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान निम्न में से कौन सी प्रक्रिया नहीं होती है? ये आप देखिए कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, ये आप नाइन टेंथ से पढ़ते आते हैं भाई, फोटोसिंथेसिस के बारे में, प्रकाश संश्लेषण के बारे में हम बहुत बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं भाई। इस क्वेश्चन का आंसर आप बड़ी आसानी से दे सकते हैं। आरआरसी ग्रुप डी में आया हुआ क्वेश्चन है और भाई ऑप्शन पढ़ेंगे, जल के अणुओं का विभाजन, प्रकाश संश्लेषण में क्या जल के अणुओं का विभाजन होता है? दूसरा ऑप्शन है प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण, तीसरा है कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन और चौथा ऑप्शन है ऑक्सीजन का अवशोषण। देखिए हम आपको सबसे पहले प्रकाश संश्लेषण की रिएक्शन बता देते हैं, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो होता है भैया six C O two plus six H two O, six C O two plus six H two O plus प्रकाश ऊर्जा।
प्रकाश ऊर्जा। प्रकाश संश्लेषण कब होता भैया? प्रकाश ऊर्जा के द्वारा ही होता भाई। ये सारी चीजें क्या होती भाई? Six C O two carbon dioxide और सिक्स एच टू जो है ये प्रकाश ऊर्जा के साथ में क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या बनाती भाई? C six H twelve O six बनाती है। और प्लस क्या बनता है भाई? इसको क्या बोलते हैं? C six H twelve O six को हम कहते हैं ग्लूकोज। क्या कहते हैं मेरे फ्रेंड? ग्लूकोज बोलते हैं। और साथ में क्या बनता है भैया? एच टू ओ बनता है, जल, सॉरी एच टू ओ नहीं, ऑक्सीजन बनता है ना। क्या बनता है और बाद में ऑक्सीजन बनता है। C six H twelve O six को हम क्या कहते हैं मेरे फ्रेंड? इसको कहते हैं हम ग्लूकोज। और साथ में क्या बन जाता है भाई? ऑक्सीजन बन जाता है, ओ टू बन जाता है, है ना। कितने ओ टू बन जाते हैं? तो भैया हम बोलेंगे सिक्स ओ टू बन जाता है। तो भैया देखते हैं हम कि जल के अणु जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जा रहा है? ग्लूकोज में परिवर्तित हो जा रहा है। तो जल के अणुओं का विभाजन हो रहा है क्या? बिल्कुल हो रहा है भैया, ये प्रोसेस तो हो रही है। प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण हो रहा है क्या? बिल्कुल होता है। प्रकाश ऊर्जा के अवशोषण के द्वारा ही क्या करते हैं? भोजन बनाते हैं भैया पौधे। कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन हो रहा है, बिल्कुल कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो इससे ऑक्सीजन अलग हो जा रहा है भाई, तो इसका क्या हो जा रहा है? अपचयन हो जाता है। अब ऑक्सीजन का अवशोषण नहीं हो रहा है। ऑक्सीजन तो क्या होती है भैया? ऑक्सीजन बन रही है, ऑक्सीजन बाहर निकल रही है, ऑक्सीजन एब्जॉर्ब हो रही है क्या बताएँ आप? नहीं हो रही है। तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो है वो एब्जॉर्ब नहीं हो रही भैया, ऑक्सीजन जो क्या हो रही है? बाहर निकल रही है। तो ये प्रक्रिया नहीं होती है बोले किसमें? प्रकाश संश्लेषण में। प्रका-, पौधे जो है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ही क्या करते हैं भैया? अपना भोजन बनाते हैं। चलिए लगाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके सामने स्क्रीन पर है। What makes the xylem vessels waterproof? निम्न में से क्या जाइलम वाहिकाओं को जलरोधी बनाता है? जाइलम वाहिकाओं को जलरोधी कौन बनाता है? आरआरसी GROUP-D में आया हुआ क्वेश्चन है। क्यूटिन, सेलुलोज, लिग्निन और सुब्रिन। इस क्वेश्चन का आंसर अगर आपको पता है तो भैया आपकी तैयारी जो है बहुत ही बढ़िया चल रही है, गुड आपकी प्रिपरेशन है। अगर इस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं पता है तो इसका मतलब आपको बहुत ज्यादा पढ़ाई की आवश्यकता है। अगर आपको हमारे जो वीडियो है, अगर ये क्वेश्चन जो है आपको पसंद आ रहे हैं कि इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको आने वाले के एग्जाम में मिल सकते हैं, तो भैया बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि इसी प्रकार की क्लास हम आपके लिए आगे भी प्रोवाइड कर सकें। तो भैया जो जाइलम वाहिकाएं होती हैं इनको जलरोधी बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इसमें पाई जाती है भैया लिग्निन। लिग्निन कोशिकाएं पाई जाती हैं जो क्या बनाती हैं? जाइलम को क्या बनाती है भाई? जलरोधी बनाती है, वाटरप्रूफ बनाती है। इसको आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं। All of the following plants have fibrous root except. देखिए खालिस्तान के अलावा निम्न में से पादपों में रेशेदार जड़ फाइब्रस रूट होती है, किसमें रेशेदार जड़ नहीं होती है? क्लियरली ये पूछा जाता है। भैया जड़ जो होती है ना मेरे फ्रेंड, जड़ जिसको हम क्या कहते हैं भाई? रूट कहते हैं। रूट दो ही प्रकार की होती है, एक तो होती है भैया कौन सी? रेशेदार जड़, एक होती है कौन सी? रेशेदार जड़ होती है, और दूसरा कौन, दूसरी कौन सी होती है? मूसला जड़ होती है। कौन सी जड़?
मूसला जड़। मूसला जड़ वो होती है जैसे कि भैया गाजर में पाई जाने, मूली में पाई जाने वाली जड़, ऐसी जो मोटी होती है उनको क्या कहते हैं? मूसला जड़ कहते हैं। रेशेदार जड़ वो होती है मेरे फ्रेंड जिनमें फाइबर नुमा संरचना होती है। हम बोलें कि कैसे, जिसमें धारी जैसी निकल रही है या फिर बोले हम रेशे निकलते हैं, ऐसी संरचना। जैसे कि हम गेहूँ के पौधों में अगर देखते हैं हम तो कैसी जड़ें होती है भाई? रेशेदार जड़ें होती हैं। तो खालिस्तान के अलावा सभी पादपों में रेशेदार जड़, रेशेदार मक्का, गेहूँ में रेशेदार जड़ होती है, चावल में होती है भैया, मक्का में जड़ होती है, चुकंदर में कौन सी जड़ होती है मेरे फ्रेंड? चुकंदर आपने देखा होगा, चुकंदर बीट रूट जिसका नाम भैया, चुकंदर की जड़ कैसी होती है भैया? इस प्रकार से होती है, जैसे कि प्याज की होती है वैसी। तो ये क्या है भैया? इसको बोलते हैं मूसला जड़ कहते हैं। कौन सी जड़ बोलते हैं? मूसला जड़ कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होती है भाई? मोटी पाई जाती है, है ना। चलिए लगाते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ग्लूकोज अणु खालिस्तान में टूट जाता है। Glucose molecules break down into, भैया ग्लूकोज का जो अणु होता है, सबसे पहले आपको बता दें कि C six H twelve O six ये क्या है भाई? ग्लूकोज का अणु सूत्र होता है। कौन सा सूत्र होता है? ग्लूकोज का अणुसूत्र, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है कि ऐसा सूत्र जो किसी भी अणु में उपस्थित परमाणुओं की संख्या को दर्शाता है कि कार्बन 6 है, हाइड्रोजन 12 है, ऑक्सीजन 6 है, ऐसे सूत्र को हम क्या बोलते हैं भाई? अणुसूत्र बोलते हैं। ये किसका अणुसूत्र है भाई? तो ये ग्लूकोज का अणुसूत्र है। किसका अणुसूत्र है? ग्लूकोज। ग्लूकोज से क्या मिलता है भैया? ग्लूकोज से हमें एनर्जी मिलती है। जब कोशिकाओं में क्रेब्स चक्र होता है मेरे फ्रेंड, कौन सा चक्र? क्रेब्स चक्र। जब ऊर्जा का निर्माण होता है भैया तो कोशिकाओं के अंदर जब क्रैक्स क्रेब्स चक्र होता है तो ग्लूकोज ग्लूकोज का जो अणु होता है ये पायरुविक अम्ल में टूट जाता है। कौन से अम्ल में टूट जाता है भैया? पायरुविक अम्ल में टूट जाता है, ये आपको याद रखना है। rrb NTPC में आया हुआ क्वेश्चन है, इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको NTPC में बिल्कुल देखने को मिल जाएगी। कौन से में? पायरुविक अम्ल में, पायरुविक एसिड, पायरुविक अम्ल में टूट जाता भैया ग्लूकोज का अणु, ये याद रखना है आपको, है ना। ग्लूकोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है जो हमें क्या देता है भैया? ऊर्जा प्रदान करता है। शरीर को ऊर्जा प्रदान करने का काम कौन करता है भैया? ग्लूकोज देता है ना। शरीर को ऊर्जा कौन प्रदान करता है? ग्लूकोज देता है। जब अड़तीस, जब भैया क्रेब्स चक्र होता है या ग्लाइकोलिसिस चक्र होता है तो इसमें ग्लूकोज जो बनता है वो उसमें जब अड़तीस एटीपी ऊर्जा कैसे बनती? एटीपी के रूप में बढ़ती। जब एटीपी के रूप में 38 एटीपी के अणु जुड़ जाते हैं तब एक ग्लूकोज का अणु बनता है, याद रखना आपको। क्या बनता भैया? जब क्रेब्स चक्र या ग्लाइकोलिसिस चक्र होता है तो इसमें क्या होता है भैया? ऊर्जा का निर्माण होता है। और जब 38 एटीपी, ऊर्जा किस रूप में बनती है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एटीपी का पूरा नाम है। तो भैया जब एटीपी के रूप में ऊर्जा बनती है तो 38 एटीपी जब ऊर्जा बन जाती है तब क्या बनता है? एक ग्लूकोज का अणु बनता है। और ग्लूकोज का अणु जो है वो पायरुविक अम्ल में क्या हो जाता है भैया? टूट जाता है, याद रखना है। शुगर कैन भैया, गन्ना, Sugar cane plants are one of the most efficient converter of blank into chemical energy. गन्ने के पौधे खालिस्तान को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले सबसे कुशल परावर्तकों में से एक होते हैं। rrb NTPC CBT 1 ग्यारह एक दो हजार इक्कीस मॉर्निंग शिफ्ट में आया हुआ क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे मेरे फ्रेंड, आपको अगर पता है बिल्कुल कमेंट कीजिएगा, है ना, और चैनल को लाइक भी जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए भाई बताइए, गन्ने के पौधे जो होते हैं खालिस्तान को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले सबसे कुशल परावर्तक होते हैं। गन्ने के पौधे किसको रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देंगे भैया, बताएंगे आप। तो भैया जब भी कोई भी पौधे जो होते हैं मेरे फ्रेंड, पौधे जो होते हैं वो किसके द्वारा भोजन बनाते हैं? तो भैया एक तो बनाते हैं CO2 के द्वारा, एक बनाते हैं H2O के द्वारा, और साथ साथ में इनको किसकी जरूरत पड़ती है भाई? प्रकाश ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। किसकी जरूरत पड़ती है? प्रकाश ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। तो वायु को रासायनिक ऊर्जा में बदलेंगे क्या? बिल्कुल नहीं बदलेंगे। जूस को रासायनिक ऊर्जा में बदलेंगे क्या? बिल्कुल नहीं बदलेंगे भाई। जल को रासायनिक ऊर्जा में बदल सकते हैं क्या? नहीं बदल सकते। तो बचता हूं हमारे पास एक ही ऑप्शन है ना मेरे फ्रेंड, क्या बचता भैया? सूर्य प्रकाश। सूर्य प्रकाश को लेकर कार्बन डाइऑक्साइड और H2O दोनों को मिलाकर फिर ये क्या बनाते हैं भाई? रासायनिक ऊर्जा बनाते हैं, है ना। और गन्ने के बारे में हम आपको बता दें कि गन्ना एक प्रकार से घास की प्रकृति वाला पौधा होता है। गन्ना क्या है? आप बोलेंगे कि गन्ना एक बहुत ही अच्छी घास है भैया, जिसके तने में क्या पाया जाता है? सुक्रोज पाया जाता है। बोले सुक्रोज, है ना। गन्ने की शक्कर को क्या बोलते हैं मेरे फ्रेंड? हम सुक्रोज बोलते हैं, जिसका सूत्र क्या होता है? C twelve H twenty two और ओ इलेवन होता है। गन्ने की शक्कर का नाम क्या होता है भैया? सुक्रोज होता है, याद रखना है आपको, ठीक है। गन्ने की शक्कर को क्या कहते हैं हम? सुक्रोज कहते हैं। C twelve H twenty two O eleven होता है। सुक्रोज एक प्रकार का क्या होता है भैया? ये डाइसैकेराइड होता है। डाइसैकेराइड क्या होता है भाई? डाइसैकेराइड, है ना। चलिए लिख देते हैं हम आपके लिए डाइसैकेराइड, सैकेराइड, है ना। डाइसैकेराइड होता है जो टूटने पर मोनोसैकेराइड के दो अणु प्रदान करता है, है ना। चलिए लगाते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे फ्रेंड। सूर्य की ओर मुख किए हुए सूरजमुखी की गति को क्या कहते हैं भैया? बताएं। सूरजमुखी की तो प्रकृति होती है ना मेरे फ्रेंड, ये कहाँ चलता भैया? सूर्य की तरफ। जिस दि-, जिस दिशा में भैया सूर्य मुड़ते जाता है, घूमते जाता है, उसी दिशा में क्या होता है भैया? सूरजमुखी का जो पौधा है या सॉरी पुष्प जो है उसकी गति भी सूर्य की तरफ हो जाती है। तो भैया इस गति को क्या कहते हैं भैया? तो भैया हम बोलेंगे प्रकाश के तरफ होते क्या होते जा रहा, मूवमेंट होते जा रहा। किसके तरफ होते जा रहा मूवमेंट? प्रकाश के तरफ, सन के तरफ होते जाता है। तो इसको बोलते हैं हम प्रकाशानुवर्तन। प्रकाशानुवर्तन क्या बोलते हैं भाई? फोटो, फोटोट्रोपिज्म बोलते हैं, याद रखिएगा। क्या बोलते हैं? फोटोट्रोपिज्म बोलते हैं। जब भी कोई तना, तना की प्रकृति क्या होती है भैया? तना जो है ये क्या होता है? प्रकाशानुवर्तन होता है। प्रकाशानुवर्तन प्रकाशानुवर्तन। तना जो होता है हमेशा प्रकाश की तरफ बढ़ता है, मतलब प्रकाश की तरफ जिस दिशा में क्या होगा भैया प्रकाश होगा, तना जो है वो उसी दिशा में आएगा। सूर्य से, सूर्य से आने वाली किरणों की तरफ कौन जाता भैया? तना। जड़ क्या होती है? प्रकाशानुवर्तन के विपरीत चलती है, मतलब प्रकाशानुवर्तन जहां पर नहीं होता है, मतलब प्रकाश के विपरीत क्या चलती है भैया? जड़ चलती है। तना और तना, पत्ती, फूल, ये सब क्या होते हैं भैया? प्रकाश की तरफ चलने वाले होते हैं, है ना। तो इसको क्या बोलते हैं हम? प्रकाशानुवर्तन। जब भी कोई पौधा जो है प्रकाश की तरफ बढ़ता है तो उसको क्या बोलते हैं? प्रकाशानुवर्तन कहते हैं। पौधों में ऊर्जा का मौलिक स्रोत क्या होता है? The ultimate source of energy in the plant. जो प्लांट होते हैं उनमें एनर्जी कहां से आती है आपको बताना। प्लांट में ऊर्जा के मुख्य स्रोत क्या होते हैं? प्लांट में ऊर्जा कहां से बनती है? सीधी सी बात है भैया, किसके द्वारा बनती है भैया? प्रकाश संश्लेषण के द्वारा बनती है। rrb NTPC में आया हुआ क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड। पौधे जो होते हैं प्रकाश, पौधों में ऊर्जा कहां से बनती है भाई? पौधे में ऊर्जा बनती है कहां से? तो हम बोलेंगे प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा क्या करते हैं पौधे जो हैं वो ऊर्जा बनाते हैं। किसके साथ बनाते हैं? प्रोटीन के साथ में बनाते हैं क्या? प्रोटीन के द्वारा बनाते हैं क्या? बिल्कुल नहीं बनाते। क्लोरोफिल की उपस्थिति में बनाते हैं। ये ऊर्जा के मुख्य स्रोत नहीं है। क्लोरोफिल क्या है भैया? एक प्रकार का वर्णक होता है क्लोरोफिल, है ना, जो क्या करता है? प्रकाश संश्लेषण में सहायता करता है। सूर्य प्रकाश, बिल्कुल। ग्लूकोज ऊर्जा का स्रोत है क्या? बिल्कुल नहीं भैया। क्या है भैया ऊर्जा का मुख्य स्रोत, मौलिक स्रोत क्या है? तो भैया हम बोलेंगे हम सूर्य प्रकाश। सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में ही होता है क्या प्रकाशन? बिना सूर्य प्रकाश के होगा क्या प्रकाश संश्लेषण? बिल्कुल नहीं होगा, है ना। बिना सूर्य प्रकाश के प्रकाश संश्लेषण नहीं हो सकता है, इसलिए केवल सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में ही ये क्या करते हैं? भोजन बनाते हैं। तो पौधे, तो जो पौधे होते हैं इनमें बोलेंगे हम ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या हो जाएगा भैया? प्रकाश संश्लेषण हो जाएगा। The name of pigment that gives plant their green colour, उस वर्णक का नाम बताइए जो पौधों का हरा रंग देता। पौधे भैया जो पत्ती होती है भैया, पत्ती जो होती है ये ग्रीन कलर की क्यों होती है? आपको बताना, पत्ती का कलर ग्रीन क्यों होता है भैया? पत्ती का कलर ग्रीन क्यों होता है? इसको तो बचपन से ही पढ़े, बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं भैया। पत्ती जो होती है हरे रंग की क्यों होती है? ग्रीन पिगमेंट पाया जाता है क्यों? देखिए एक्टिन के कारण, क्लोरोफिल के कारण, कैरोटिनॉइड के कारण, ये थायमिन। इसका इसका आंसर तो भैया छोटा छोटा बच्चा भी बता सकता है कि कौन सा वर्णक पाया जाता है भैया? क्लोरोफिल वर्णक पाया जाता है। क्लोरोफिल वर्णक के कारण ही जो पत्तियां होती हैं वो हरे रंग की होती है। क्वेश्चन तो ये भी बनता है मेरे फ्रेंड कि क्लोरोफिल में कौन सी धातु पाई जाती है? क्लोरोफिल में पाई जाने वाली धातु का नाम, पाई जाने वाली, क्लोरोफिल में पाई जाने वाली धातु का नाम, धातु का नाम बताएंगे आप मुझे। क्लोरोफिल में कौन सी धातु पाई जाती है? तो भैया पाई जाती है वो कौन सी? एमजी। कौन सी? मैग्नीशियम। मैग्नीशियम। क्लोरोफिल में कौन सी धातु पाई जाती है मेरे फ्रेंड? मैग्नीशियम धातु पाई जाती है, आपको याद रखना है। क्लोरोफिल जो होता है एक प्रकार का वर्णक होता है जो पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है। कौन सा रंग प्रदान करता है भैया? हरा रंग प्रदान करता है। पत्तियों को हरा रंग प्रदान करने का काम कौन करता है? तो वो कौन करता है भाई? हरा रंग, है ना, हरा रंग प्रदान करता है कौन? क्लोरोफिल। चलिए लगाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन भाई। Which part of desert, desert plant such as cactus perform the process of photosynthesis? Cactus जैसे मरुस्थलीय पौधों का कौन सा भाग प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करता है? जो कैक्टस होता है ना मेरा फ्रेंड, जिसको हम क्या बोलते हैं, नागफनी कहते हैं ना, नागफनी बोलते हैं, नागफनी बोला जाता है भाई कैक्टस के पौधों को। कहाँ पाए जाते हैं बोले? मरुस्थल में पाए जाते हैं। इनकी पत्तियों में क्या होते हैं भैया? तो इनकी पत्तियों में कांटे जैसी संरचना पाई जाती है, कांटे पाए जाते हैं बोले। तो rrb NTPC में आया हुआ क्वेश्चन है ये भी। तो इसमें पाए जा, बताना है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कौन करता है। इनकी पत्तियां जो होती है, तो भैया आपने कैक्टस का शायद पौधा देखे हैं या नहीं देखे हैं, हम आपको बता दें कि इस प्रकार से कुछ इनके क्या होते हैं भैया, प्लांट होते हैं। इनमें क्या होते हैं भैया, कांटे, कांटे बने रहते हैं। क्या बने रहते हैं? इन, इन, इनकी जो पत्तियां होती है ना भैया, इनकी पत्तियां जो हैं वो कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं। इनकी पत्तियां कैसे होती है? कांटों में रूपांतरित हो जाती है। जब पत्तियां ही कांटे बन गई हैं भैया, तो प्रकाश संश्लेषण कौन करेगा? तो प्रकाश संश्लेषण भैया ये करेगा। इसका नाम क्या है भैया? तना है, जो हरा होता है। कौन से रंग का होता है भैया? हरे रंग का होता है। तना इसका कौन सा होता है भैया? हरे रंग का होता है, है ना, स्टेम जिसको बोलते हैं हम भैया। तो जो, अ, हम बात कर रहे हैं किसकी? कैक्टस, जिसको हम नागफनी कहते हैं। तो नागफनी में भैया प्रकाश संश्लेषण कौन करता है? पत्तियां तो भैया कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं, कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं, रूपांतरित, कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं पत्तियां, है ना। कांटे जो है वही क्या पत्तियां, जड़ों में हो सकता है भैया, जड़ों में नहीं हो सकता भैया प्रकाश संश्लेषण, क्योंकि वहां तो प्रकाश ही नहीं पहुंचता है। तो बचता हमारे पास एक ही ऑप्शन, कौन सा? तना। तना जो होते हैं भैया इसके यही क्या करते हैं भैया, प्रकाश संश्लेषण करते हैं। तने के द्वारा ही क्या होगा भैया, प्रकाश संश्लेषण होगा, याद रखना है आपको। संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण किसके द्वारा होगा भैया? तना के द्वारा ही होगा। चलिए लगाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे फ्रेंड। आंवला किस विटामिन का प्रचुर स्रोत है? ऐसे क्वेश्चन का जवाब तो आप बड़ी आसानी से दे सकते हैं, बताइएगा मुझे। rrb NTPC का क्वेश्चन है, छोटे छोटे बच्चे भी इस क्वेश्चन का आंसर भैया दे सकते हैं। अगर, अ, मेरे फ्रेंड आपको, आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है, इस प्रकार की क्वेश्चन की सीरीज आपको पसंद आ रही है, तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में ये चैनल को शेयर कीजिएगा, ताकि वो भी हमारे साथ जुड़कर जो है और railway के एग्जाम के, railway के एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। Railway 2024 के एग्जाम में हम science के पूरे पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर सकें, कोशिश कीजिएगा। सबको पता है भैया विटामिन सी है इसका आंसर। क्या है इसका आंसर? Vitamin C. आंवला में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin C. Vitamin C का रासायनिक नाम आपसे पूछा जाएगा तो आपको बताना है क्या? एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक अम्ल बोला जाता है, एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल। जितने भी खट्टे फल पाए जाते हैं, है ना, खट्टे फल, खट्टे फलों में पाए जाने वाला खट्टे फल जैसे कि आंवला है, नींबू है, संतरा है, मौसम्बी है, इनमें पाए जाने वाला कौन सा विटामिन होता है? एस्कॉर्बिक अम्ल, जिसको विटामिन सी कहते हैं। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है मेरे फ्रेंड? तो इसकी कमी से होता है कौन सा? स्कर्वी रोग। कौन सा रोग होता है भैया? स्कर्वी रोग होता है। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है भैया? स्कर्वी, स्कर्वी रोग हो जाता है, आपको याद रखना है। विटामिन डी का नाम क्या है? तो भैया हम बोलेंगे कैल्सीफेरोल नाम होता है, कैल्सीफेरोल, कैल्सीफेरोल नाम होता है। विटामिन डी सूर्य प्रकाश में पाया जाता है। सूर्य प्रकाश में, सूर्य के प्रकाश में पाए जाने वाला विटामिन कौन सा है? कैल्सीफेरोल। रिकेट्स रोग हो जाता है। इससे कौन सा रोग हो जाता है भैया? रिकेट्स, रिकेट्स रोग हो जाता है, है ना, रिकेट्स रोग हो जाता है, याद रखिएगा आप, है ना। विटामिन बी वन, बी जो होते हैं ये अलग-अलग प्रकार के होते हैं भैया। विटामिन बी वन होता है, बी टू होता है, बी टू होता है, बी थ्री होता है, है ना, ऐसे अलग-अलग होते हैं, इनके नाम भी अलग होते हैं। जैसे विटामिन बी वन का नाम होता है क्या? थायमिन होता है। विटामिन ए का नाम क्या होता है भैया? इसका नाम होता है रेटिनॉल। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल। रेटिनॉल विटामिन ए जो होता है पपीता में होता है, गाजर में होता है, है ना, पपीता गाजर इसके क्या है मुख्य, मुख्य स्रोत हैं भैया। पपीता और गाजर क्या है? रेटिनॉल के मुख्य स्रोत हैं, विटामिन ए के मुख्य स्रोत हैं। इसकी कमी से क-, क्या हो जाता है भैया? आंखों के रोग हो जाते हैं। जैसे कि हम बात करें, आ, आंखों के रोग बहुत सारे प्रकार के हो जाते हैं रेटिनॉल की कमी से। चलो कमेंट करके बताइएगा भैया आप रेटिनॉल की कमी से। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड, ऐसे क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में देखने को मिल ही जाएंगे। विटामिन वाले क्वेश्चन, अगर आपने विटामिन की सीरीज नहीं देखा है हमारी, तो विटामिन का हमारा एक लॉन्ग में वीडियो बना हुआ है जिसकी सहायता से आप बड़ी आसानी से अपनी तैयारी कर सकते हैं मेरे फ्रेंड। चलिए कमेंट कीजिएगा भैया आप लोग, रेटिनॉल विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? हमने, हमने बता भी दिया भैया, आंखों का रोग होता है। कमेंट आपको बताना भैया, बहुत सारे रोग हो सकते हैं, दो तीन प्रकार के रोग होते हैं भैया। एक तो होते हैं रतौंधी, हमने बता दिया, एक और आपको बताना है। चलिए एक तो हमने बता दिया कौन सा रोग रतौंधी होता है, दूसरा रोग आपको बताना विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग। चलिए, Which of the following bacteria is associated with the formation of root nodules of leguminous plant? निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु फलीदार पौधों की जड़ ग्रंथियों के निर्माण से संबंधित है? फलीदार जो पौधे होते हैं बोले उनकी जड़ों में जो ग्रंथियां होती हैं उससे संबंधित है, कौन सा होता है बोले?
तो देखिए भैया, जितने भी फलीदार पौधे होते हैं, फलीदार पौधे, फलीदार पौधों की, फलीदार पौधों की जड़ जो होती है, फलीदार पौधों की जड़ों में एक हमारे पास जीवाणु होता है जिसको क्या कहते हैं हम, राइजोबियम कहते हैं। राइजोबियम कहते हैं, क्या बोलते हैं भाई, राइजोबियम कहते हैं। ये क्या करता है, नाइट्रोजन का N2 का स्थिरीकरण करता है, N2 का स्थिरीकरण, स्थिरीकरण करता है। नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाला बैक्टीरिया आपसे अगर पूछा जाएगा तो आप क्या बताएंगे भैया, राइजोबियम, है ना। राइजोबियम जो होता है ये क्या करता है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, जिससे अच्छा पौधों में भैया मुख्य पोषक तत्व जो होता है वो कौन सा होता है, नाइट्रोजन होता है, पोटेशियम होता है, फास्फोरस होता है, है ना। कौन कौन से होते हैं, नाइट्रोजन है, पोटेशियम है, फास्फोरस है, यही क्या होते हैं भैया, पौधों के मुख्य पोषक तत्व कहलाते हैं, है ना। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है, तो इसलिए हमें बोल सकते हैं कि भैया जड़, जड़ों में पाए जाने वाला, फलीदार पौधों की जड़ों में पाए जाने वाला जीवाणु जो होता है, जो क्या करता है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है, उसका नाम क्या है, राइजोबियम है। तो सी नंबर ऑप्शन ही हमारे पास क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए लगाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व पौधे की मिट्टी से प्राप्त करते हैं? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है मेरे friend. Which of the following nutrients is provided to plant from soil. मिट्टी से कौन सा तत्व प्राप्त होता है आपको बताना भाई, मिट्टी से, मिट्टी से कौन सा तत्व प्राप्त होता है आपको बताना है। देखिए ऐसे क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड, जो ऐसे क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, है ना। ऐसे क्वेश्चन जो है वो बड़ी आसानी से आप बता सकते हैं भाई। अभी हमने थोड़ी देर पहले ही बताया भैया आपको कि पौधे जो हैं पोषक तत्व, अधिकतर पोषक तत्व तो कहाँ से प्राप्त करते हैं भैया, तो हम बोलेंगे कि प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ही, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ही पौधे जो हैं वो पोषक तत्व बनाते हैं भाई, पोषक तत्व, पोषक तत्व बनाते हैं। लेकिन जो जड़ होती है, पोषक, पोषक तत्व पौधे मिट्टी से प्राप्त करता है। कौन मिट्टी से क्या प्राप्त होता है, तो भैया नाइट्रोजन होता है। मिट्टी से क्या प्राप्त करते हैं भैया, नाइट्रोजन, N2 को प्राप्त करते हैं। याद रखिएगा मेरे फ्रेंड, मिट्टी से प्राप्त होने वाला पोषक तत्व कौन सा होता है, नाइट्रोजन होता है। कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन जो है वो वायु से प्राप्त हो जाता है भैया, हवा से प्राप्त हो जाता है, जल से प्राप्त हो जाता है, या पोषक तत्व बना लेता है भैया। विटामिन बी का सबसे समृद्ध स्रोत क्या है भैया, विटामिन बी। दालों में क्या पाया जाता है भैया, प्रोटीन पाया जाता है, भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। किसमें, दालों में पाया जाता है, ठीक है। बिस्कुट में, बिस्कुट में भैया कार्बोहाइड्रेट हो सकता है क्योंकि मीठी होती है भैया, कार्बोहाइड्रेट। बिस्किट में क्या होता है भैया, कार्बोहाइड्रेट ज्यादा मात्रा में होता है, है ना, एनर्जी मिलती है जिससे भैया। सेब में, सेब में तो भैया विटामिन भी होता है, प्रोटीन भी होता है, है ना, खनिज भी होते हैं, बहुत सारी चीजें पाई जाती है भैया सेब में। लेकिन हमें समृद्ध स्रोत बोला है विटामिन बी का, तो विटामिन बी का समृद्ध स्रोत होता है भैया अनाज। अनाज जो होता है ना मेरे फ्रेंड, अनाज, अनाज में भरपूर मात्रा में विटामिन बी पाया जाता है। विटामिन बी जो होते हैं वो बहुत प्रकार के होते हैं, vitamin B one, B two, B three, B four, B five, है ना, बी फाइव, है ना, बी फाइव होता है, बी सिक्स होता है, बी ट्वेल्व होता है। तो ये सभी की कमी से अलग-अलग प्रकार के रोग होते हैं, सभी के अलग-अलग क्या होते हैं भैया, नाम होते हैं। अभी हम यहाँ पर बी कॉम्प्लेक्स के बारे में बात करते हैं। B complex, B complex vitamin B के जो होते हैं, बी ग्रुप जो होता है हमारे पास, बी ग्रुप जो होता है विटामिन बी का, इसको क्या बोलते हैं हम, बी कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। इसके सायरप वगैरह भी आते हैं भैया, है ना, जिनको भूख कम लगती है या जिनको कमजोरी महसूस होती है उनका विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के सायरप डॉक्टर द्वारा प्रोवाइड किया जाता है टर्म और कंडीशन के अनुसार, है ना। लगाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मिट्टी से जड़ों के रेशों में पानी खालिस्तान की वजह से प्रवेश करता है। मिट्टी से जड़ों के रेशों में, rrb जेई लेवल का क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड, हल्के में ना लीजिएगा इसको भाई। वायुमंडलीय दाब, कैपिलैरिटी, परासरण और जड़ों का, जड़ का दबाव। भैया हमारे पास एक पौधा है बोले, जिसमें बहुत सारी क्या है, जड़ें हैं, इसमें एक तना है बोले, तनों से क्या बन रहा है भैया, पौधों, पौधों के विभिन्न पत्ती के विभिन्न भागों पर, पौधों के या पेड़ों के विभिन्न भागों तक क्या जा रहा है भैया, जल जा रहा है। तो ऐसी कौन सी प्रोसेस है जिसके द्वारा जड़ से, जड़ से कहाँ पहुंच जा रहा है भैया, पत्तियों तक पहुंच जाता है, क्या एच टू ओ पहुंच जाता है। कारण क्या है इसका? तो भैया इसका कारण है परासरण। क्या बोलते हैं भैया, ऑस्मोसिस। परासरण एक ऐसी प्रोसेस होती है मेरे फ्रेंड जिसमें अर्धपारगम झिल्ली सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के द्वारा उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर, सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता की ओर क्या हो जाते हैं भैया, जो विलायक के अणु जो है वो गति कर जाते हैं। तो जल जो है वो बहुत अच्छा विलायक है भैया, तो इसके छोटे-छोटे मूल रोम में क्या होते हैं, अर्धपारगम झिल्ली जैसे काम करती हैं। जल जो होता है वो परासरण की प्रक्रिया के द्वारा ही पौधों के विभिन्न भागों तक या पेड़ के विभिन्न भागों तक पहुंच जाता है। तो इसका कारण क्या है भैया, परासरण है। क्या कारण है भैया इसका, परासरण है। आप लोग याद रखेंगे ध्यान से, है ना, कि जड़ के द्वारा, जड़ के जड़ों से जल का अवशोषण होता है और पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचता है, किसके द्वारा, परासरण के द्वारा। अपने आप हवा से नाइट्रोजन का यौगिकरण कर सकता है, कौन कर सकता है भैया, अपने आप हवा से नाइट्रोजन का ऑक्सीकरण। क्या कंद कर सकते हैं भैया, कंद कर सकते हैं कि ये तो नीचे पाए जाते हैं, जमीन के नीचे पाए जाते हैं भैया, है ना। मक्का, मेघ, मेज जो होती है, मेज कर सकता है क्या, नहीं कर सकता भैया। मक्का जो, जो होता है क्या फल होता है भैया, है ना। गेहूं कर सकता है, ये भी नहीं होता। तो वो जो फलियां होती है भैया, फलियां, फलियां जो होती हैं ये क्या कर सकती है भैया, नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर सकती है, यौगिकीकरण कर सकती है, नाइट्रोजन के यौगिक बना सकती है। निम्न में से कौन सा आघुलनशील आरोही रेशा का एक उदाहरण है भैया? आघुलनशील आरोही रेशा का उदाहरण कौन सा है आपको बताना है। तो इसका आंसर है मेरे फ्रेंड क्या, सेल्यूलोज। सेल्यूलोज जो है वो आघुलनशील आरोही रेशा का उदाहरण है, पैक्टिन और इनुलिन नहीं है भैया। आंसर याद रखेंगे कौन सा हो गया भैया, सेल्यूलोज।
सेलुलोज, है ना, सेलुलोज। चलिए लगाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व केले में, भैया जो बनाना होता है, बनाना, बनाना में कौन सा पोषक तत्व, अगर आप केले खा रहे हैं तो आपको क्या मिल रहा है आपको बताना है। केले खा रहे हैं तो क्या प्रोटीन मिल रहा है, नियासिन मिल रहा है, राइबोफ्लेविन मिल रहा है, भैया ये भी क्या है भैया, ये विटामिन है, ये नियासिन और राइबोफ्लेविन ये क्या है भैया, ये विटामिन है, है ना। तो आपको विटामिन मिलता है, पोटेशियम मिलता है या प्रो, प्रोटीन मिलता है। तो भैया केले खाने से हमें मिलता है पोटेशियम। क्या मिलता है भैया? पोटेशियम मिलता है। पोटेशियम का संकेत क्या होता है भैया? के होता है, ना कि पी होता है। बहुत सारे आ, लोग पी, पी संकेत, पी किसका होता है भाई? फास्फोरस का होता है, है ना, फास्फोरस, फास्फोरस से दर्शाते हैं हम पी को। पोटेशियम को काय से दर्शाते हैं? के को। परमाणु क्रमांक कितना होता है? 19 होता है भैया, है ना। चलिए याद रखेंगे भाई, केले खाएंगे तो आपको क्या मिलेगा भाई? भरपूर मात्रा में पोटेशियम मिलेगा, जो एक, जो एक प्रकार का खनिज तत्व है और जिसकी हमें शरीर में क्या होती है भैया, आवश्यकता होती है। 20 नंबर का क्वेश्चन, ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा जीवित पौधों की कोशिकाओं का परासरण के द्वारा जल कम हो जाता है और वह सिकुड़ जाती है। भैया बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड, लाजवाब क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन माने जाते हैं मेरे फ्रेंड। देखिए ऐसे क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड जो आपको एग्जाम में बिल्कुल आते ही आते हैं। ऐसे क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आए हुए हैं, है ना। तो बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा जीवित पौधों की कोशिका का परासरण, जल कम हो जाने, जो कोशिकाएं होती है वो सिकुड़ जाती हैं। बोले कोशिकाएं क्या हो जाती है भाई? सिकुड़ जाती हैं। क्या कारण होता है? परासरण के कारण क्या होती है भाई? सिकुड़ जाती हैं। बोले उसका कारण क्या होता है? तो भैया इस प्रोसेस को बोला जाता है क्या? प्लाज्मोलिसिस। क्या बोला जाता है? प्लाज्मोलिसिस बोला जाता है, याद रखना। क्या बोला जाता है भैया? प्लाज्मोलिसिस कहा जाता है, प्लाज्मोलिसिस। जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था भाई, जिसको क्या बोलते हैं? परासरण बोलते हैं भाई। परासरण किसके द्वारा होता है भैया? परासरण, है ना। परासरण को क्या बोलते हैं? ऑस्मोसिस कहते हैं हम। इसको क्या कहते हैं? प्लाज्मोलिसिस कहते हैं, जिसमें कोशिकाएं जो हैं वो सिकुड़ जाती हैं। हमारे आहार में मौजूद हरी पीली सब्जियां ज्यादातर हमें भोजन के रूप में कौन सा तत्व, हरी हरी सब्जियों से क्या मिलता भैया? हरी सब्जियां आप खाते हैं, हरी सब्जियां, ग्रीन वेजिटेबल अगर खाते हैं, हरी सब्जियां अगर खाते हैं आप, हरी सब्जियां खाते हैं तो आपको क्या मिलता है आपको बताना भैया। पोटेशियम मिलता है क्या, जिंक मिलता है क्या, सोडियम मिलता है या फिर कॉपर मिलता है? हरी सब्जियां खाने से हमें क्या मिलता है भैया? तो हरी सब्जियां खाने से हमें भरपूर मात्रा में पोटेशियम मिलता है। क्या मिलता है भैया? पोटेशियम मिलता है। और पोटेशियम जो होता है हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक खनिज तत्व होता है। खनिज तत्व, खनिज तत्व क्या होता है हमारे शरीर में बहुत ही आवश्यक होते हैं। हरी सब्जियों में भरपूर मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है, याद रखिएगा। चलिए इनमें से कौन सा एक सैप्रोट्रोफ है? सैप्रोट्रोफ भैया, सैप्रोट्रोफ कबूतर, मशरूम या शैवाल। सैप्रोट्रोफ भैया जो मृत जीवों से अपना भोजन बना लेते हैं भैया, है ना। सैप्रोट्रोफ का बहुत ही अच्छा उदाहरण है मेरे फ्रेंड मशरूम। मशरूम कुकुरमुत्ता। क्या बोलते हैं भैया? मशरूम बोलते हैं। मशरूम जो है वो सेप्रोट्रोप का क्या होता है? बहुत ही अच्छा उदाहरण है, आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा एक परजीवी के रूप में पोषण प्राप्त करता है? भैया दूसरे जीवों से, है ना, दूसरे जीवों से, दूसरे जीवों से जो भोजन प्राप्त करता है, दूसरे जीवों के द्वारा पोषण, दूसरे जीवों के द्वारा जो पोषण प्राप्त करता है उसको क्या कहते हैं हम? परजीवी कहते हैं, है ना, परजीवी कहते हैं, जो दूसरे जीवों के ऊपर निर्भर करते हैं। मलेरिया का परजीवी अमरबेल, ब्रायोफाइलम है या फिर जू है। तो देखिए हम बात कर रहे हैं पौधों की, ना कि जीव जंतुओं की। किसकी बात कर रहे हैं भैया? पौधों से पोषण प्राप्त करता है, यही बोल रहे हैं ना, पौधों से पोषण प्राप्त करता है। भैया मलेरिया का परजीवी भैया प्राप्त करेगा कि जी नहीं, जिसको हम प्लाज्मोडियम के नाम से जानते हैं, ये नहीं करेगा भाई। जू जो है तो भैया ये जीवों में पाया जाता भैया। तो हम बात करेंगे पौधों में, तो भैया आपने जरूर सुना होगा कुस्कुटा के बारे में, जिसको क्या कहते हैं, अमरबेल बोलते हैं। ये किसी भी पौधे के ऊपर जो होता है भैया, ये क्या होता है भैया, लिपटा रहता है। कैसे लिपटा रहता है भैया? तो हम आपको चित्र बना के थोड़ा सा बना दें कि पूरी पौधों पौधों की जो पत्तियां होती हैं उनके आसपास क्या रहता है, पूरा लिपटा रहता है, उसी से या क्या करता है भैया, अपना पोषण क्या करता है, प्राप्त करता है। तो इसको आंसर क्या हो जाएगा भैया, अमरबेल हो जाएगा, अमरबेल, है ना, अमरबेल जिसको क्या कहते हैं हम, कुस्कुटा बोलते हैं। चलिए भाई सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, पौधों में प्राथमिक वृद्धि इनमें से किसके द्वारा होती है भैया? तो प्राथमिक वृद्धि लंबवत विभ्योजक, पार्श्व विभ्योजक, अधिक विभ्योजक और शीर्ष विभ्योजक। तो भैया सी नंबर जो है अधिक विभ्योजक से भी होती है और शीर्ष विभ्योजक से भी होती है, तो सी और डी दोनों है, तो ऑप्शन नंबर डी जो हमारे पास क्या हो जाएगा भाई, करेक्ट हो जाएगा। लगाते हैं भैया आज का लास्ट क्वेश्चन। अगर आपको मेरी ये क्लास जो है वो पसंद आई है तो आपको वीडियो को जरूर लाइक करना है और अपने दोस्तों तक पहुंचाना। औषधि पौधे अर्जुन का उपयोग किस रोग के उपचार में किया जाता भैया? अर्जुन, अर्जुन जो पौधा होता है इसका उपयोग जो है वो उच्च रक्तचाप और कान के दर्द के रोग में किया जाता है। अर्जुन का, अर्जुन एक पौधा होता है मेरे फ्रेंड, है ना, एक पेड़ होता है, सॉरी, अर्जुन क्या है, अर्जुन का पेड़ होता है, इसकी पत्तियां और छाल जो होती है इसका उपयोग हाई ब्लड प्रेशर वाले व्यक्तियों को आ, दवा बनाने के लिए किया जाता है और एयर आ, जो कान के दर्द होते हैं उनके उपचार में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। तो मेरे फ्रेंड आशा करता हूं कि आज के सभी क्वेश्चन जो हैं वो आपको पसंद आए होंगे, है ना। जितने भी क्वेश्चन हैं मेरे फ्रेंड ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर rrb ALP में लिखा हुआ है भाई, पिछला क्वेश्चन rrb ALP में है। ये देखिए कांस्टेबल RPF कांस्टेबल में आया हुआ क्वेश्चन है भैया ये, है ना, RPF JE लेवल में आया हुआ क्वेश्चन है ये वाला। तो हम देख सकते हैं कि सभी क्वेश्चन जो है मेरे फ्रेंड ये कहीं ना कहीं एग्जाम में ज़रूर पूछे गए और मैं आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन आगे भी प्रोवाइड कराता रहूंगा, है ना। तो इसी प्रकार क्वेश्चन अगर आपको देखना है और आ, इसी प्रकार physics के, chemistry के और biology के, है ना, सभी के। अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, ये क्वेश्चन की सीरीज़ पसंद आ रही है, तो आप एक बार चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, ताकि इसी प्रकार के क्वेश्चन हम आगे आपके लिए भी ला सकें। तो मिलते हैं हमारे फ्रेंड, तो मिलते हैं मेरे दोस्त हमारी अगली क्लास में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। अगर हाँ पीडीएफ आपको चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल से इसी की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ, वहाँ से आप ये सभी क्वेश्चन जो हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching.